तो हमारी फिल्म सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति पर आधारित है। वह सच्ची घटनाओं पर आधारित फिल्म है जिसके सारे एविडेंस, सारी चीजें, सारा रिसर्च में मैंने लिया हुआ है। शायद 11 तारीख को मुझ पर बंगाल पुलिस ने FIR दर्ज किया है। तो सच की आवाज को दबाने के लिए मुझे जेल भेजा जा सकता है और जेल में मेरे साथ कुछ भी हो सकता है। जो मुझे पहले से अंदाजा था कि जेल जाने के बाद शायद मैं वापस लौट कर नहीं आऊंगा। इमेज की बात नहीं होती, इमेज तो आप बनाएंगे ना तब तो बनेगी। तो हमारी फिल्म सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति पर आधारित है, जो कि वोट बैंक के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होते हैं, ये बेस्ट उस पर है। और ये सारे facts पर, मतलब ये सच्ची घटनाओं पर आधारित फिल्म है जिसके सारे एविडेंस, सारी चीजें, सारा रिसर्च में मैंने लिया हुआ है। और उस बिहाफ पर हमने एक महीने पहले इस फिल्म का trailer launch किया। trailer launch होने के बाद अभी शायद 11 तारीख को मुझ पर बंगाल पुलिस ने FIR दर्ज किया है। और ऐसी ऐसी धाराएं उन्होंने लगाई हैं कि जैसे लगता है कि मैं कोई बहुत बड़ा criminal हूँ।
FIR क्या क्या धाराएं लगाई हैं, क्या है legal notice में, क्या पूछा गया है?
जी जी, मुझे अभी तो वकील साहब मेरे बात कर रहे हैं उधर, और मुझे न्याय प्रणाली पर बहुत भरोसा है। मैं जो भी ये सारी कानूनी प्रक्रिया के तहत जाऊंगा, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि कानून का दुरुपयोग ना हो। मुझे आज मीडिया में आने का सिर्फ इतना ही रीजन है कि अगर मेरे साथ कुछ होता, क्योंकि बंगाल पुलिस चाह रही कि वो मुझे अरेस्ट करे बिना वजह, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं मैंने किया है। मैं कोई criminal नहीं हूँ, मैं एक डायरेक्टर हूँ और फिल्में बनाता हूँ, लेखक हूँ। जो मुझे सच लगा वो मैं लिख रहा हूँ। तो सच की आवाज़ को दबाने के लिए मुझे जेल भेजा जा सकता है और जेल में मेरे साथ कुछ भी हो सकता है। जो मुझे पहले से अंदाजा था कि जेल जाने के बाद शायद मैं वापस लौट कर नहीं आऊंगा, इसलिए आज आपके सामने आना मेरा बहुत ज़रूरी है। और साथ ही मैं इस देश के प्रधानमंत्री यशस्वी श्री नरेंद्र मोदी जी और गृह मंत्री श्री अमित शाह जी से भी आग्रह करूंगा कि इसको संज्ञान में लेकर थोड़ा सा इन चीज़ों को जो हम जैसे लोगों को दबाया जाता है, जो जिस तरह से डिस्टर्ब किया जा रहा है, थोड़ा संज्ञान में लें और एक इंसाफ के लिए एक सच की आवाज़ के साथ में खड़े हों।
ये West bengal की पुलिस का ये कहना है कि ये जो प्रदेश है West bengal, उसकी जो छवि है उसको कहीं ना कहीं इमेज को हर्ट करने की कोशिश की गई है इस मूवी के माध्यम से।
देखिए, इमेज की बात नहीं होती, इमेज तो आप बनाएंगे ना तब तो बनेगी। और किसी स्टेट पर क्यों नहीं इस तरह की इमेज बनती है या लोग जो बोल-, बोलना चाहते हैं, ये तो facts की बात होती है। ये तो आपका कहने का मतलब आपने मुझे बदनाम कर दिया। आप जब खुद ही वैसे हैं तो आप पर लोग बोलेंगे ना। ये तो कहने की कोई बात नहीं होती है कि आपने मुझे ये कर दिया। मैं जो कर रहा हूँ, जो, जो हमारी फिल्म में जो दिखाया जा रहा है, वो कोई मैं अलग से लेके नहीं आया हूँ ना मैं कोई थोप रहा हूँ किसी चीज़ को। जो चीज़ें हैं वो सारा उनका एविडेंस है मेरे पास, और जो हुई है अभी, जो आज़ादी के बाद से जो, जो चीज़ें हुई हैं वही तो मैं दिखा रहा हूँ उसमें।
सेंसर बोर्ड की तरफ से क्या क्लियर क्लियरेंस मिला है इसको, कौन सा सर्टिफिकेट है, क्या है?
अभी एक्चुअल में फिल्म की, हाँ, अभी एक्चुअल में फिल्म की 60% शूटिंग हुई है, 40% शूटिंग बाकी है। और मैंने बंगाल में कोई शूटिंग भी नहीं की है, मैंने बंगाल दूसरी जगह क्रिएट किया है। मैंने बहुत अच्छे तरीके से फिल्म को शूट किया है, किसी भी तरह कोई कानून का उल्लंघन नहीं किया मैंने। और ये फिल्म मेरे ख्याल से अगले महीने अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो सेंसर में जाएगी।
तो ये trailer के लिए सेंसर की जरूरत नहीं होती, trailer अगर गया है तो?
नहीं देखिए, अभी तो क्या है, बहुत सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म आ गए हैं और बहुत सारे चैनल्स हैं जिसमें आपको ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। अगर कुछ होता तो मैं उसका पालन करता, अगर ऐसे कोई रिस्ट्रिक्शंस होते तो मैं पालन करता। ऐसे देखिए कितने सारे मौलाना के वीडियोज हैं, कितने भड़काऊ ऐसे वीडियोज हैं, आप देखो, आप उन पर क्यों नहीं ऐसी कार्रवाई होती। मैंने तो एक लोकतांत्रिक तरीके से काम किया है, मैंने बहुत सोच समझ कर अगर किसी चीज़ों को मैं लेके आ रहा हूँ तो इस तरह से दमन किया जा रहा है, मतलब आप चाह रहे हैं कि सच्चाई से बचना चाह रहे हैं।
Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.